अंत को ध्यान में रखकर शुरू करें। अंत को ध्यान में रखकर शुरू करें, ये जो कहा जा रहा है वह किस सिद्धांत पर कहा जा रहा है? इसका मतलब है कि चीज़ें दो बार बनती हैं, चीज़ें दो बार बनती हैं। जो भी आप मानव निर्मित देख रहे हैं उसकी रचना दो बार हुई है। पहली बार मानसिक और दूसरी बार भौतिक। कोई भी देख लीजिए, इस आश्रम का जो भौतिक निर्माण हम देख रहे हैं, इसके पहले पहले मन में ये बात आई, मानसिक रचना, वो पहली रचना है। कोई भी आदमी करता है तो क्या करता है, पहले मन से बनाता है। तो पहले क्या है, दो बार होती है सभी चीज़ों की रचना, मानसिक होती है और द्वितीय रचना क्या है, भौतिक। और इसीलिए कल जो मैंने कहा था ना कि पहले ही आप उसे देखें, पहले ही देखें, इसके लिए मैंने एक शब्द कहा था भविष्य दृष्टि। भविष्य दृष्टि का मतलब है मस्तिष्क की आँखों से भविष्य की स्थिति को देखना। मन की आँखों से या मस्तिष्क की आँखों से भविष्य की स्थिति को देखना कि यह ऐसा है। जैसे मैंने कहा ना अभी मकान के बारे में, जब कोई आदमी एक प्लॉट खरीदता है, उसके पश्चात जब उसको मकान बनाना होता है तो उसके पहले क्या करता है, शुरू में वो पहले वो मन में रचना करता है, मानसिक रूप से कितने कमरे का चाहिए, कितना बड़ा चाहिए, कितना बड़ा आंगन चाहिए, कितना कितना बड़ा बैठक रूम चाहिए, वो सब कुछ सोचता है उसको। फिर क्या करता है, अपनी बात को आर्किटेक्ट के पास जाता है और उनसे कहता है, तो उनका भी अपना अनुभव होता है, उनका भी अपना ढंग होता है। फिर दोनों मिलकर के तय करते हैं कि एक जो हमारा इतना बड़ा जो क्षेत्रफल है ज़मीन का, उसमें इतनी जगह में कंस्ट्रक्शन करने का है, और एक नक्शा बन गया। फिर क्या हुआ, ब्लू प्रिंट निकला और उस ब्लू प्रिंट के आधार पर भौतिक निर्माण शुरू किया गया। मतलब नींव खोदने के पहले एक मानसिक रचना हो गई। यदि ऐसा न हो मानसिक रचना और आप यूं ही बनाना शुरू करेंगे तो जानते हैं क्या होगा? उसको फिर से ठीक करने में, तोड़फोड़ करने में बहुत महंगा पड़ जाएगा, बहुत महंगा पड़ेगा। तो क्या करना है, पहले ही बना लो। अच्छा, ये चीज़ केवल इसकी बात नहीं है, हमारे जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में बढ़ई का नियम क्या है? दो बार नापो एक बार काटो, दो बार नापो एक बार काटो। कोई लकड़ी जो सीधी सपाट लकड़ी मिल गई है, फर्नीचर बनाना है, तो क्या है, उनको पता है ना, पहले ही मानसिक रचना कर लिया वो, ऐसा ऐसा। और मैंने मूर्ति के विषय में बताया था कि माइकल एंजेलो ने उस संगमरमर के बड़े पत्थर को देख करके वहीं उस डेविड की उन्होंने मानसिक कल्पना कर ली थी। बाद में भौतिक रूप में वो सामने आया, लेकिन उनको तो पहले ही दिख रहा था। उसको न दिखे तो नहीं बना सकता है, उसको दिखता है। ये हर तरफ की बात होती है। तो व्यवसाय के क्षेत्र में कोई शुरू करता है तो अपने बिजनेस के बारे में पूरी तरह से प्रोग्रामिंग कर लेता है, अपनी पूंजी के बारे में, कार्य क्षेत्र के बारे में, मार्केटिंग के बारे में, और जो भी है, जो सब कुछ के बारे में वो एक प्रकार से तय करता है। कोई बच्चों के, देखो किसी भी क्षेत्र में मैंने कहा ना, बच्चों के पालन पोषण के संबंध में है, बच्चों के पालन पोषण के संबंध में भी ये बात सही है। अगर कोई ये चाहे कि मैं अपने बच्चों को एक जिम्मेदार और आत्मानुशासित बनाऊं, तो क्या रखना पड़ेगा? ये जब लक्ष्य रखा है तो जब उसका वो पालन पोषण करेगा, इस बात के ध्यान रखना पड़ेगा क्या कि उसके साथ ऐसा कोई व्यवहार न हो जिससे उनका आत्मानुशासन और उसका आत्म आत्मसम्मान भंग हो, ये ध्यान रखना पड़ेगा। तभी तो आप उसको सोचे हुए हैं। इसलिए ये लोग जो इस सिद्धांत का प्रयोग करते हैं, कई जगह करते हैं, अधिकांश क्षेत्र में। बहुत छोटी सी बात है, आप यात्रा में जाना चाहते हैं तो यात्रा में जाना चाहते हैं तो पहले ही सोचते हैं इस चीज़ को, कहाँ जाना है, फिर क्या करेंगे, कौन सा रास्ता सीधा होगा, कौन साधन होगा? तो पहले ही आप अपनी मंजिल तय कर लेते हैं और सर्वोत्तम मार्ग की योजना बनाते हैं। कोई अपना गार्डन लगाना चाहे, बगीचा लगाना चाहे तो क्या करेगा? वो सोचेगा और कई बार तो उसको कागज़ में ही उतार लेगा, कागज़ में भी उतार लेगा। कोई प्रवचन करने जाए, कोई भाषण देने जाए, पहले सोचा, नोट्स तैयार किया, फिर जा कर के वो काम किया। मतलब दो बार कहने का मतलब यही है, मेरा डिजाइन करता है। मतलब ये कहना चाहता हूँ, ये जो दो बार जो रचना हो रही है, इसकी हमें दोनों की जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, दोनों की। जिस हद तक दोनों रचनाओं के सिद्धांत को समझते हैं और उसकी दोनों की ही जिम्मेदारी स्वीकार करते हैं, तो क्या क्या होता है, उसी हद तक के हम अपने विचारों में परिवर्तन करते हैं और अपने जीवन को उसके आधार पर परिवर्तन करते हैं, फिर परिणाम में परिवर्तन आता है, क्योंकि ऐसा हमने सोचा। मैं एक चीज़ और बताऊं, दो बार की रचना जो बात हो रही है, यहाँ कहने का मतलब है ये हर बार सचेतन रूप से ऐसा नहीं होता है। जो पहली रचना हो गई है वह हर बार हम जागरूक होकर के उसका निर्माण किए, ऐसा नहीं है। कई बार स्वमेव हो जाती है। एक तो सुनियोजित, दूसरा स्वमेव या डिजाइन और डिफॉल्ट। मतलब आप सोच करके करेंगे तो बढ़िया होगा, जागरूक होकर करेंगे तो, लेकिन यूं ही हो गया, कैसे हो जाता है ये? ये ऐसा हो जाता है कई बार अनजाने में दूसरों द्वारा। अगर हम व्यक्तिगत जीवन में आत्म जागरूकता का विकास न करें तो प्रथम रचना की जिम्मेदारी हम नहीं ले पाएंगे, तो फिर जीवन में जो मनचाहा परिणाम है ना, वो फिर हमें नहीं मिल पाएगा। इसलिए होना क्या है, चाहे हम इसके बारे में जागरूक हों या न हों, ये तो मानना पड़ेगा कि यह हमारे नियंत्रण में हो या ना हो, जीवन के हर क्षेत्र में प्रथम रचना होती है। और इसको मैं इस ढंग से कहना चाहता हूँ, जो जीवन का जो वर्तमान ढांचा है ना, वो पहले रचना का ही परिणाम है, पहले रचना का ही परिणाम है। तो और ये कैसे होता है, पहले ही बताया था, आत्म जागरूकता, कल्पना, विवेक, इससे क्या होता है, ये हमारे अंदर में एक प्रतिभा, एक शक्ति है, आत्म जागरूक होने की शक्ति है, कल्पना करने की शक्ति है, विवेक करने की शक्ति है। इसके आधार पर हम प्रथम रचना की जांच कर सकते हैं। ये शक्ति है, प्रथम रचना की हम जांच कर सकते हैं और साथ-साथ में हमें वो शक्ति देते, समर्थ बनाती है और उसकी वजह से हम स्वयं की प्रथम रचना की जिम्मेदारी लेते हैं। फिर क्या होता है, खुद की एक प्रकार से स्क्रिप्ट लिखते हैं। समझ रहे हैं ना, स्क्रिप्ट, पटकथा, पटकथा जैसे नाटक हो, सिनेमा हो, तो वहाँ जो अभिनेता, जो भी कलाकार जो करते हैं ना, उसके पहले उसके लिए स्क्रिप्ट लिखा जाता है। तो वो जो लिखा गया है उसी के अनुरूप अभिनय करेगा, वो उसी के अनुरूप ही अभिनय करेगा, उसे परिवर्तन वो नहीं कर सकता है, जैसा है वही वो करेगा। देखिए अनजाने में हो कैसे गया, ये तो देखो जा सिस्टम से किया गया है, इसलिए उसी के अनुसार करेगा। लेकिन कभी-कभी जो अनजाने में कैसे हो जाता है, हम लोग गुरुदेव जी से कई बार सुने थे इस बात को, और मैंने एक दिन चर्चा में यहाँ किया था कि जब पारखी संतों से गुरुदेव जी का मिलना नहीं हुआ था तो स्वयं बताते थे पान खाना सीख गए थे। लेकिन जब पारखी संतों को उन्होंने देखा तो ये देखा कि ये पान नहीं खाते हैं, साफ रहते हैं। अब उनको क्या लगा, ये जो मैंने सोचा है ना, ये जो मेरी प्रथम रचना जो मैंने किया है, बस उसको बदल दिया, कहना नहीं पड़ा, वो बदल दिए, बदल दिए। एक बात और वो कहते थे कि एक नौकर लगा, उसने क्या कहा, उनके शब्द कुछ ऐसे होते थे जो अपने आप आ गए, समा गए। हम लोग की आदत क्या है, माहौल में जो कुछ होता है ना, हम स्पंज की तरह उसको सोख लेते हैं। अब मैंने कहा ना, ध्यान नहीं दिया गया, आत्म जागरूकता हम वहां पर नहीं कर पाए और वो आ गया। तो नौकर का शब्द क्या होता था, का नाश भय। अब गुरुदेव जी भी वही कहने लग गए, का नाश भय। लंबा समय बीत गया, एक दूसरा आया, दूसरा नौकर आया या मजदूर आया होगा। अब उनके क्या शब्द होते थे, का भले लोग। क्या कहे, का भले लोग। गुरुदेव जी ने कहा, अरे मैं अपने को संस्कारित परिवार का मानता हूँ और ये एक सामान्य परिवार का, जिनको बहुत ही निम्न कुल का कहा जाता है, और वो क्या कह रहा है, का भले लोग, और मैं क्या कह रहा हूँ, का नाश भय। बदल दिए।
ये जो मैं कहना चाहता हूँ ये साफ हो रहा है। कई बार होता क्या है, <coughs> हम अपने परिवार के लोगों से, समाज के लोगों से ऑटोमेटिकली हमारे अंदर प्रोग्रामिंग हो जाती है। जैसे देवी देवताओं के संबंध में, ईश्वर ब्रह्म के संबंध में आप क्या मानते हैं? जो भी मान रहे हैं, यदि आप ईसा के घर जन्म लिए, ईसाई घर में जन्म लिए होते तो क्या आप यही विचार रखे होते? आप मुसलमान के घर जन्म लिए होते तो क्या होता? आपके विचार उस ढंग से होते, उस ढंग से होते और इन विचारों का विरोध करते। और कहीं तबलीगी जमात में होते तब तब अलग ही ढंग से आप रिएक्ट करते, <laughs> अलग ही ढंग से करते। समझ रहे ना? ये क्या हो गया है? अब ऐसा थोड़ी क्यों सोच कर किए हैं? सुनते हैं, बचपन से सुनते हैं, सुनते हैं, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, बस कहने लग गए। हम क्या कर रहे हैं? भगवान भगवान भगवान। अब शुरू में जो हम देवी देवताओं को बचपने से मानते थे, जब आए पारखी संतों के सानिध्य में, अरे अब उसको क्या कर दिए? खारिज कर दिए। जो प्रथम रचना थी उसको हमने खत्म कर दी। अरे नहीं, ये सब भ्रम है, ये वाणी जाल है, रोज सुने जा रहे हैं इसमें, ये सब वाणी है, उलझाने वाली चीजें हैं। तो कहने का मतलब यह है कि खान पान के संबंध में यही बात है। शुरू से ही जिनके यहाँ वैसी चीजें खाई जा रही हैं, खाते चले जा रहे हैं, बाद में पता चला अरे ये तो नुकसान करने वाली चीजें हैं, छोड़ दो, छोड़ दो। तो क्या हुआ इसमें, क्या हुआ, यदि हमने ये समझा कि हमारे लिए अहितकारी हैं, तो उन धारणाओं को जो हमारे लिए अहितकारी होती थी, उन मान्यताओं को जिसको बाद में लगा कि ये गलत है, हमने क्या किया, उसमें बदलाव ला दिया गया, उसको हमने छोड़ दिया। ऐसे ही मैं कह रहा हूँ, एक दिन मैंने कहा था प्रोएक्टिविटी, पहले दिन पहले ही मैंने कहा था इसका अर्थ होता है, देखो इसका मतलब सीधा सीधा अर्थ है पहल करना, लेकिन इतना ही नहीं है, इससे और अधिक है, पहल करने का से और अधिक है। मतलब इसका अर्थ है कि इंसान के रूप में हम अपने जीवन की जिम्मेदारी लेते हैं। इंसान के रूप में हम जीवन की, हम स्वयं के लिए, जीवन के लिए स्वयं जिम्मेदार हैं, और हमारा व्यवहार हमारी परिस्थितियों से नहीं, हमारे निर्णयों का परिणाम है। इस देखिए मैं फिर से कह रहा हूं, इस चीज को जिस दिन एक बार सिद्धांत के रूप में समझ लेंगे ना कि, तो आप परिस्थितियों को दोष देना बंद कर देंगे, लोगों को दोष देना बंद कर देंगे। आप जिम्मेदारी जिस दिन स्वीकारने लगेंगे ना, उसी दिन बचपना से एक वयस्क के स्टेज पर आ जाएंगे। साहब उम्र चाहे जितनी हो ना, बचपना नहीं जाती है, ये आप ध्यान दीजिए। इस पर मैं जोर इसलिए दे रहा हूं कि मतलब हमारे जो व्यवहार होता है वो परिस्थितियों के कारण नहीं होता है, ये हमारे निर्णयों का परिणाम है। वो हमारी भावनाएँ हमारे जीवन मूल्यों के अधीन हम रख सकते हैं। भावनाओं में कुछ भी आए, कोई भी उद्वेग आए, मैंने एक दिन कहा ना था ना कि उच्च नैतिक आधार बनाए रखें, एक जीवन मूल्य निर्धारित कर लेना है, जीवन का मूलभूत सिद्धांत उसको नहीं तोड़ना है, उसका उल्लंघन नहीं करना है। जो हमने नियम एक निर्धारित किया है, ये जब हम कर लेंगे तो क्या होगा, फिर दोष देना बंद हो जाएगा। फिर क्या होगा, हम मन चाह परिणाम हासिल करने के लिए हमारे पास में एक पहल करने की शक्ति भी और जिम्मेदारी भी है। और जिम्मेदारी बताया था रिस्पांसिबिलिटी, रिस्पांसिबिलिटी मतलब आप में जिम्मेदारी लेने की शक्ति है, आप जिम्मेदारी ले सकते हैं। अपनी जिम्मेदारी हम नहीं लेंगे तो जीवन को हम सही दिशा नहीं दे सकते हैं। इसलिए हर व्यवहार की जिम्मेदारी लेने का मतलब है। और प्रोएक्टिव का जो विलोम क्या होता है, रिएक्टिव। मतलब जो रिएक्टिव लोग होते हैं ना, वो भौतिक परिवेश से प्रभावित हो जाते हैं। मैं ये भी कहना चाहूँगा, जिसको हम प्रोएक्टिव कह रहे हैं ना, वो भी भौतिक परिवेश से जो भी हो रहा है उससे प्रभावित होगा। वो होते हैं प्रभावित, कैसे प्रभावित नहीं होंगे? मौसम बदलेगा उसका भी प्रभाव पड़ेगा, लोगों द्वारा जाएगा उससे भी प्रभावित होगा। लेकिन उद्देश्य उनका सिस्टम क्या होता है प्रोएक्टिव व्यक्ति का, बाहरी उद्दीपनों से प्रभावित हो होते हैं, चाहे वो शारीरिक हो, अब शरीर में कोई रोग लगे, या फिर कोई सामाजिक हो, कोई मनो, कुछ भी हो, लेकिन उनके उद्दीपन, उनकी प्रतिक्रिया, वो जो उद्दीपन पर उनकी जो प्रतिक्रिया होगी वो जीवन मूल्यों पर आधारित होगी। ये मैं कहना चाहता हूँ, वो सीमा को तोड़ेंगे नहीं। मैं इसकी जो और सरल ढंग से कहूँ, यदि बुद्ध के सामने जाकर आप गाली देते तो क्या लगता है आपको, क्या वो गाली देते? ऐसा लगता है? वो हमेशा ध्यान रखते, नहीं, ये उनके जीवन मूल्यों के सीमा में नहीं है कि वो गाली दें। हमें कोई कटु कहे तो हम भी कटु कह देंगे, लेकिन सब ऐसा कहेंगे ये जरूरी नहीं है, क्योंकि उन्होंने एक सीमा तय की है। सीमा तय की है मतलब यह हुआ कि प्रोएक्टिव व्यक्ति के रूप में हम यह व्यक्त कर सकते हैं कि हम क्या बनना चाहते हैं और अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं। हम एक व्यक्तिगत मिशन स्टेटमेंट, और इसको सरल ढंग से मैं कहूँ, व्यक्तिगत संविधान लिख सकते हैं। जो मैंने कल कहा था ना कि आप एक अंत को ध्यान में रखकर शुरू करो, अंत को ध्यान में रखकर शुरू करो, क्या परिणाम आएगा। तो एक संविधान देखिए, जो हमारे देश का संचालन हो रहा है, किस पर हो रहा है? एक संविधान। संविधान का उल्लंघन किया दंड पाएगा। व्यक्तिगत संविधान, मैंने एक दिन कहा था ना, संस्था का एक बायलाज है, एक संविधान है, उसी के तहत कार्य करती है संस्था। ऐसे ही व्यक्तिगत स्टेटमेंट का मतलब है एक संविधान लिख लेना। मतलब इसका मतलब वही हुआ कि हम अपनी जिम्मेदारी, प्रोडक्टिव मतलब जिम्मेदारी हम ले रहे हैं अपने जीवन के लिए। यदि इसको कंप्यूटर की भाषा में कहूँ तो प्रोडक्टिव पहली जो आदत क्या है, आप प्रोग्रामर हैं। और दूसरी बात क्या है, आप प्रोग्राम लिख दीजिए, प्रोग्राम लिख दीजिए। यही संविधान बनाने की बात मैं कह रहा था कि आप व्यक्तिगत अपना संविधान जब बनाएंगे तब क्या होगा, आप उसके अनुरूप जीवन जिएंगे, अनुरूप जीवन जिएंगे। कुछ भी लिख सकते हैं आप, चाहे सामने वाला कुछ भी व्यवहार करे, मुझे उत्तेजित नहीं होना है। हर चीज, छोटी-छोटी बातों के लिए भी अपने आप में निर्णय ले सकते हैं। जैसे ट्रेन की मुझे यात्रा करनी, स्टेशन गया, पता चला दो घंटे लेट है। अब मैं क्या करूं, चिल्लाऊं, हल्ला मचाऊं, शांत बैठूं, क्या करूं? कुछ भी, कई चीज़ों की बात को लेकर के आप कह सकते हैं। छोटी-छोटी बातों को लेकर के आप भोजनालय में गए, वहाँ पर मन अनुकूल नहीं मिला, मुझे क्या करना है अब, मुझे क्या व्यवहार करना है। कोई ऐसी सामाजिक परिस्थिति बनी, मेरी व्यक्तिगत जिम्मेदारी क्या है, मुझे क्या करना है। ऐसे ही कोई व्यक्ति मेरी कटु आलोचना कर रहा है, ऐसी परिस्थिति बनेगी तो मैं क्या करूंगा। अंत को ध्यान में रखकर शुरू करें। इसका मतलब यह हुआ उसके परिणाम की जिम को समझना है और उसके अनुसार ये ध्यान रखना है, यदि मैंने कुछ भी किया है ये मेरी जिम्मेदारी है। मतलब जो भी मेरे द्वारा व्यवहार हो रहा है उसका मैं जिम्मेदार हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं उत्तेजित होकर कटु कह दिया और फिर उसको सही सिद्ध करने में लग गया। होता यही है। क्यों तुम नाराज हो गए थे, क्या करूं फिर, ऐसी बात उन्होंने कहा क्यों नाराज ना हो, ईंट का जवाब पत्थर से देना पड़ता है। और कई बार क्या कहेंगे, सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है। कहते हैं सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है। कई ऐसे ऐसे तर्क देंगे, क्या कहेंगे, लात का देवता बात से नहीं मानने वाला है, कुछ तो करना पड़ता है, ये ठीक नहीं होने वाले हैं। उफ, मतलब हम अपने लिए ऐसे ऐसे तर्क देते हैं और उसे सही सिद्ध करने में लग जाते हैं, जिम्मेदारी हम नहीं लेते हैं, कारण हमेशा दूसरों को मानते हैं, प्रगति नहीं हो सकती है। इसलिए ये ध्यान रखना है और अपने व्यवहार की जिम्मेदारी लेनी है, अपने जीवन की जिम्मेदारी लेनी है। और मैंने एक दिन कहा था, जीवन की जिम्मेदारी लेने का सीधा सा अर्थ है, मेरे साथ जो कुछ भी होता है, सुख मिलता है, दुख मिलता है, हानि मिलती हो रही है, लाभ हो रहा है, सम्मान हो रहा है, अपमान हो रहा है, मुझे प्रेम किया जा रहा है, कटु कहा जा रहा है, आलोचना, कुछ भी हो रहा है, इसके लिए मैं दूसरों को दोष नहीं देता, मैं बहाना नहीं बनाता। ज़्यादातर हम दोष देने में लगे, उसने ऐसा किया, उसने वैसा किया। अभी भी बचपना नहीं गया है, अभी भी बचपना नहीं गया है। यदि वयस्क बनना है तो हमें करना है, नहीं, नहीं करने का है। और इसीलिए कहा, उद्दीपन और प्रतिक्रिया के बीच प्रतिक्रिया चुनने की स्वतंत्रता होती है। साहब कितने उदाहरण दिए जा सकते हैं। स्क्रिप्ट जो दूसरा लिखना है, दोबारा स्क्रिप्ट लिखना है, कहने का मतलब ये है कि जो है यदि वो ठीक नहीं है तो उसको बदल दो, क्योंकि भीतर से समझ लिया कि नहीं मुझे बदलना है, और वो बदल गए।